pawansingh का एक गाना रिलीज़ हुआ है, आप सभी जानते हैं हम किस गाने की बात कर रहे हैं, हम लूटगए गाने की बात कर रहे हैं। इसकी तारीफ़ उनके फ्रेंड गुरु रंधावा ने भी की और अपने इंस्टा स्टोरी पे उनके गाने को पोस्ट किया और लिखा प्राउड ऑफ you bro. खैर, ये सारी चीज़ों की तो pawansingh को आदत है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आपकी हर चीज़ों को लोग प्यार करें। जितना लोग प्यार करते हैं, जितना लोग पसंद करते हैं, उसे नापसंद करने वालों की भी कमी नहीं होती। तो यही हम आपको बता दें कि काफ़ी लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि पवन के सिंह की स्टारडम को गिराया है टी सीरीज़ ने। अरे भाई, कैसे गिराया है टी सीरीज़ ने? आप जितने लोग हैं, जो लोग हैं वो ट्रोल कर रहे हैं, वो ये वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि उन्हें एक ये संदेश हम देना चाहते हैं कि जो गाना टी सीरीज़ ने pawansingh से गवाया है वो सात महीने पहले रिलीज़ हुआ है और उसके व्यूज़ 990 मिलियन, यानी कि 10 मिलियन और होता है तो 1 बिलियन हो जाएगा सिर्फ 7 महीने। यानी आप समझ सकते हैं कि टी सीरीज़ का अब तक का ये सबसे बड़ा गाना है। 7 महीने में किसी भी गाने को अभी तक 990 मिलियन व्यूज़ नहीं मिला है और अगर 10 मिलियन इसमें और शामिल हो जाता है तो ये गाना बन जाएगा 1 बिलियन का, वो भी सबसे कम समय में यूट्यूब पे किसी गाने ने 1 बिलियन का रिकॉर्ड बनाया। तो आपको ये भी बता देते हैं कि कल जब ये गाना रिलीज़ हुआ था और इसके ओरिजिनल song के व्यूज़ में 5 मिलियन की वृद्धि देखी गई है। कल ये song 985 मिलियन पे था और आज ये song 990 मिलियन पर है। इसे जब pawansingh ने अपनी आवाज़ में गाया, लोगों ने इसे पसंद किया, फिर लोगों ने ओरिजिनल सुना और फिर pawansingh का सुना। कुछ लोग अगर इस गाने को क्रिटिसाइज़ करते एज अ क्रिटिक्स तो अच्छा भी लगता, लेकिन आप एज अ क्रिटिक्स नहीं, आप एज अ हेटर इस गाने को देख रहे हैं। और जो लोग ये देख रहे हैं और कह रहे हैं कि pawansingh की महिमा घट गई है इस गाने को गाने के बाद, तो आप सोचिए ये गाना जब pawansingh ने गाया है, इसे बहुत सारा प्यार मिल रहा है। गाना ट्रेंडिंग में कल से ही है, अभी भी ट्रेंडिंग में चल रहा है और तो और व्यूज़ भी इस गाने के बहुत अच्छे हैं विदाउट एनी प्रमोशन। ये कोई pawansingh की हम सपोर्ट में बात नहीं कर रहे हैं कि pawansingh ने गाया है इसलिए हम सपोर्ट कर रहे हैं। pawansingh के फिल्म बॉस के ट्रेलर के ही हमने जब रिव्यू किया था तब हमने कहा था कि पवन के स्टारडम के हिसाब से ये उनके स्टारडम से खेला गया है बॉस फिल्म के ट्रेलर को, लेकिन पवन के स्टारडम के हिसाब से वो डिज़र्व करते हैं लुट गए गाना गाना, जबकि jubin nautiyal जिस जो इस गाने के ओरिजिनल सिंगर हैं, उन्होंने भी कहा कि किसी इंग्लिश पोर्टल को इंटरव्यू देते वक्त उन्होंने कहा है कि उन्होंने ये गाना सुना और उन्हें ये गाना बहुत अच्छा लगा और ये जानकर खुशी हुई कि इतने बड़े गाने को अलग-अलग भाषाओं में भी अलग-अलग सिंगरों से गवाया जा रहा है। और pawansingh की आवाज़ के बारे में उन्होंने ये कहा है कि उन्होंने जस्टिस किया है इस गाने के साथ। तो यानी जो सिंगर ओरिजिनल है उसने गाना गाया, उसने गाना सुना भी pawansingh का, उसे अच्छा लगा। तो भाई हम आप और कौन होता है इस गाने के बारे में गलत शब्द या गलत बातें बोलने के लिए। यकीन मानिए जिन जिन लोगों ने जो कि भोजपुरी के सच्चे प्रशंसक हैं, अगर इस गाने को सुनते हैं तो pawansingh के लिए वाह वाह और सूदिंग वॉइस, ये दो शब्द तो ज़रूर निकलने चाहिए। फिर आप भोजपुरी के नहीं किसी पर्टिकुलर स्टार फैन है तो भी आप जब ये गाना सुनेंगे तो भी आपको ये गाना बहुत अच्छा लगेगा और कहीं ना कहीं आप अपने मन में ही सही लेकिन ये कहेंगे यार गाने में या गाना गाने वाले की आवाज़ में दम तो है। लेकिन आप अगर एक अंधभक्त हैं तो हर तरह से आपको ये गाना कहीं से भी नहीं पसंद आएगा। आप इसके बारे में उल्टा सीधा ही कहेंगे और जो कि लोग कह रहे हैं। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि पवन का दूसरा जो गाना आ रहा है बॉलीवुड का, और ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से आ रहा है, यानी कि टिप्स के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से आ रहा है, तो ये दूसरा बड़ा सॉन्ग आ रहा है। और तो और ये कोई भी जो सॉन्ग आ रहा है बॉलीवुड का वो किसी भी एक बड़े song का वर्जन नहीं है, वो ओरिजिनल song है और इसकी शूटिंग भी कंप्लीट कर ली गई है मुंबई में। तो जो लोग इस गाने को बहुत हेट कर रहे हैं, जो लोग इसके बारे में गलत गलत अफवाहें फैला रहे हैं, उनके लिए ये बहुत बड़ी खबर ये है कि भाई आप भोजपुरी के नहीं किसी पर्टिकुलर सुपरस्टार के अंधभक्त हैं, इससे ज़्यादा आप कुछ नहीं है। अगर आप भोजपुरी के अच्छे और सच्चे प्रशंसक होते तो आपको नाज होता कि आज भोजपुरी को pawansingh या भो-, pawansingh के अलावा अगर कोई स्टार ऐसा करता है तो भी उसके लिए भी आपको प्राउड होना चाहिए, क्लैप करना चाहिए। हम क्लैप करेंगे और हम प्राउड है कि pawansingh ने ये गाना गाया।